Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कोरोना वायरस की वबा की तबाहकुन इक्तिसादी और समाजी असरात से निपटने के लिए तमाम ममालिक के मिलकर काम करने का मुतालबा कर दिया। पार्टी क्वेबेकवा के साबिक रहनुमा पर जिनसी ज़्यादती का इल्ज़ाम, वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए। यूनान के करीब समंदर में गिरकर तबाह होने वाले Canadian फौज के हेलीकॉप्टर के मलबे का कुछ हिस्सा तलाश कर लिया गया। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी है। मुतासर होने वाले अफराद की तादाद अट्ठासी हज़ार पाँच सौ बारह हो गई है। कोरोना की आलमगीर वबा एक दिन में पाँच हज़ार जानें निगल गई। सवा लाख नए केसेस सामने आ गए। अमरीकी रियासत मिनेसोटा में मुजाहिरों का तीसरा दिन। ट्रंप का कहना है कि जॉर्ज फ्लॉयड कत्ल केस में इंसाफ होगा। ट्रंप के सोशल मीडिया कंपनियों से मुतालिक इंतज़ामी हुक्मनामे पर दस्तखत। कहते हैं कि आज़ादी इजहार राय और अमरीकी अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुक्मनामा जारी किया है। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ।
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि हुकूमत इस बात पर गौर कर रही है कि कोरोना वायरस के सबब अमेरिका और कनाडा का बॉर्डर बंद होने के बाद बिछड़ने वाले ख़ानदानों को किस तरह से मिलाया जा सके। उनका कहना था कि इस हवाले से प्रीमियर्स की जानिब से मिली जुली राय मिल रही है। कोरोना वायरस के फैलाव को कम करने की गर्ज से कनाडा ने अमरीका के साथ तमाम बॉर्डर्स को बंद किया हुआ है, ताहम कमर्शियल ट्रैफिक और ज़रूरी सफ़र की इजाज़त है। लेकिन कुछ हफ्तों में ऐसे केसेस भी सामने आए हैं कि बॉर्डर के दोनों जानिब कुछ फैमिली फंस गई हैं।
The borders are an issue that deeply concern all the provinces. So I've made many commitments to them over the past weeks that uh, we would always bring up any uh, issues or concerns we had uh, around uh, changes at the border. And we had a good discussion on it last night. There are a number of premiers who feel that for um, reasons of compassion, uh, we should and could move forward with this measure. There are others who expressed a certain amount of concern about it.
अमेरिका में स्याह फाम शख्स के पुलिस के हाथों कत्ल के बाद जारी मुजाहिरों के हवाले से ट्रूडो का कहना था कि सरहद के जनूबी इलाके के पास मुजाहिरे जारी हैं। उनका कहना था कि ऐसी खबरें खौफ और हैरत में मुब्तला करने वाली है। स्याह फामों के खिलाफ तास्सुब एक हकीकत है और ये सिर्फ अमरीका में ही नहीं बल्कि कनाडा में भी है।
Anti-black racism, racism is real. It's in the United States, but it's also in Canada. And we know people are facing systemic discrimination, unconscious bias, and anti-black racism uh, every single day. We need, as a society, to stand together.
ट्रूडो ने ऐलान किया है कि कनाडा इस वबा के असरात से निपटने के लिए आलमी इदारों की भरपूर मुआवनत करेगा और बहाली के काम की क़यादत करेंगे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कोरोना वायरस की वबा के तबाहकुन इक्तिसादी और समाजी असरात से निमटने के लिए तमाम ममालिक से मिलकर काम करने का मुतालबा कर दिया। उन्होंने ये मुतालबा अक़वाम मुत्तहिदा के अहम इजलास में किया। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने यूएन सेक्रेटरी जनरल और जमैका के वज़ीर आज़म के हमरा वीडियो कॉन्फ्रेंस की सदारत की। उन्होंने अपने खिताब में कहा कि आलमी और अपनी मुकामी मईशत की बहाली के लिए हमें आलमी इश्तराक के मनसूबे की ज़रूरत है। हमारे शहरियों को आलमी इदारों पर एतमाद की ज़रूरत है जो इस वबा का मुकाबला करने में किसी को पीछे नहीं छोड़ेंगे। ट्रूडो ने ऐलान किया कि कनाडा इस वबा के असरात से निमटने के लिए आलमी इदारों की भरपूर मुआवनत करेगा और बहाली के काम की क़यादत करेंगे। इस कॉन्फ्रेंस में पचास से ज़ायद ममालिक के सरबराहान ने शिरकत की, ताहम अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा नहीं लिया। अमरीकी सदर का कहना है कि अक्लमंद रहनुमा अपने मुल्क का मुफाद मुकदम रखते हैं। कॉन्फ्रेंस में वर्ल्ड बैंक, I am F और निजी शोबे के नुमाइंदगान ने भी शिरकत की।
छः साल कबल पेश आने वाले मुबैना जिनसी ज़्यादती के मौके में पार्टी क्यूबेकवा के साबिक रहनुमा आंड्रे बुआकला की गिरफ्तारी का वारंट जारी किया गया है। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
छह साल कबल पेश आने वाले मुबैना जिनसी ज़्यादती के वाक़े में पार्टी क्यूबेकवा के साबिक रहनुमा एंद्रे बोवाकला की गिरफ्तारी का वारंट जारी किया गया है। वारंट पर क्यूबिक अदालत के जज ने दस्तखत किए। अदालत में पेशी की तारीख तय करने के लिए बुवाकला को अगले कुछ दिनों में पुलिस स्टेशन में इतला देनी होगी। चौवन साल मुलजिम को नामालूम शख्स पर मुबैना हमले के दो इल्जामात का सामना है। एक इल्ज़ाम जिनसी ज़्यादती के दौरान असले का इस्तेमाल और दूसरा इल्ज़ाम जिनसी ज़्यादती में मुलव्विस होना है। दोनों में से हर एक जुर्म की सज़ा चौदह साल तक कैद है। यह हमला आठ जनवरी 2014 या इसके आसपास हुआ था। अदालती दस्तावेजात में मुबैना तौर पर मुतासरा शख्स की शनाख्त सिर्फ इब्तदाई लोगों के जरिए की गई थी। बुआकला पहली बार उन्नीस सौ नवासी में मॉन्ट्रियल के हलके गोइन से तेईस साल की उम्र में कौमी असम्बली के लिए मुंतखब हुए थे। वो तारीख में क्यूबिक की असम्बली के सबसे कम उम्र रुकन बने थे।
महकमा दिफा की जानिब से जारी बयान में बताया गया है कि अमरीकी बहरिया के ज़ेर समंदर तलाश का काम करने वाले ड्रोन के ज़रिए कुछ मलबा और इंसानी बाकियात मिली हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
यूनान के करीब समंदर में गिरकर तबाह होने वाले Canadian फौज के हेलीकॉप्टर के मलबे का कुछ हिस्सा तलाश कर लिया है। अमरीकी Canadian टीम की जानिब से तलाश के दौरान इंसानी बाक़ियात और मलबा दरियाफ्त किया गया। महकमा दिफा की जानिब से जारी बयान में बताया गया है कि अमरीकी बहरिया के ज़ेर समंदर तलाश का काम करने वाले ड्रोन के जरिए कुछ मलबा और इंसानी बाक़ियात मिली हैं। Canadian ने अमरीकी बहरिया की मदद तलब की थी क्योंकि सिर्फ उनके पास गहराई में तलाश करने का सामान मौजूद था। महकमा दिफा के मुताबिक अमरीकी बहरिया का जहाज़ हरकुलिस के जरिए तलाश का काम सरंजाम दिया गया और ये जहाज़ इटली से दो सौ बीस नॉटिकल मील दूर खुले समंदर में हादसे के मुकाम पर पहुंचा और तलाश के दौरान हेलीकॉप्टर का मलबा समंदर में तीन किलोमीटर गहराई में मिला। Canadian मिलिट्री ऑपरेशन के कमांडर का कहना है कि यह हौसला अफजा खबर है। हेलीकॉप्टर के मजीद मलबे की तलाश के लिए आइंदा दिनों में भी काम जारी रहेगा। फौजी हुकाम के मुताबिक जब तक मुमकिन हो सका तलाश का अमल जारी रखा जाएगा। Canadian कमांडर का कहना है कि हम अपने लापता अरकान को नहीं छोड़ेंगे। वाज़ेह रहे कि हेलीकॉप्टर हादसे में Canadian फौज के छह मेंबरान हलाक हुए थे। इन हलाक होने वाले अहलकारों में चार अमले के अरकान थे, जबकि दो बहरिया के अहलकार थे।
कनाडा में कोरोना वायरस के बाइस हलाक होने वाले अफराद की तादाद छह हज़ार आठ सौ सतहत्तर तक जा पहुंची है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद अट्ठासी हजार पाँच सौ बारह हो गई है। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद छह हजार आठ सौ सतहत्तर तक जा पहुंची है। क्यूबिक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ है, जहां इस वक्त तक उनचास हजार सात सौ दो अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद चार हजार तीन सौ दो तक पहुंच चुकी है।
Wanting to help and coming together as a whole really makes, you know, it feel like you're doing something.
ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से छब्बीस हजार आठ सौ छियासठ अफराद मुतासिर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद दो हजार एक सौ नवासी है।
Together that's going to get us through this, and and it's courage and it's diligence.
वज़ीर आला डग फोर्ड ने लॉन्ग टर्म केयर सेंटर्स की नागुफ्ता बे सूरत हाल का जिम्मेदार गवर्नमेंट इंस्पेक्टर्स को ठहरा दिया। उन्होंने कहा कि हकीकत यह है कि सरकारी इंस्पेक्टर्स ने कोरोना वबा के इब्तदाई अय्याम में लॉन्ग टर्म केयर सेंटर्स का मुआयना करने से इनकार कर दिया था। इसमें हमारी गलती नहीं, बस अब बहुत हो गया। इस मामले पर उन्हें भी एहतसाब के कटहरे में लाना होगा। अल्बर्टा में छह हजार नौ सौ पचपन अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि एक सौ तैंतालीस अफराद कोरोना वायरस के बायस हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में अब तक पच्चीस सौ अट्ठावन अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक सौ चौंसठ है।
कोविड नाइन्टीन की आलमगीर वबा दो सौ तेरह ममालिक को लपेट में ले चुकी है। वबा में हलाक होने वालों की तादाद बढ़कर तीन लाख बासठ हज़ार सात सौ बीस हो गई है। वायरस से अब तक उनसठ लाख बत्तीस हज़ार अफराद मुतासिर हो चुके हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कोविड नाइन्टीन की आलमगीर वबा दो सौ तेरह ममालिक को लपेट में ले चुकी है। वबा में हलाक होने वालों की तादाद बढ़कर तीन लाख बासठ हजार सात सौ बीस हो गई है। वायरस से अब तक उनसठ लाख बत्तीस हजार अफराद मुतासिर हो चुके हैं। यूरोपीय यूनियन के एग्जीक्यूटिव कमीशन के सरबरा ने कोरोना वबा से मुतासरा यूरोपीय मईशत की बहाली के लिए गुज़िश्ता रोज़ सात सौ पचास अरब यूरो, आठ सौ पच्चीस अरब अमरीकी डॉलर या तकरीबन एक हज़ार तीन सौ तीस खरब पाकिस्तानी रुपए के इमदादी फंड की तजवीज़ देते हुए कहा है कि इससे यूरोपीय यूनियन में शामिल ममालिक को इस बहरान से निमटने में मदद मिलेगी, जिसकी तारीख में कोई मिसाल नहीं मिलती।
अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक एक लाख तीन हज़ार तीन सौ तीस अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद सत्रह लाख अड़सठ हज़ार चार सौ इकसठ हो चुकी है। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की फहरिस्त में ब्राज़ील दूसरे नंबर पर पहुंच गया है, जहां कोरोना के मरीजों की तादाद चार लाख अड़तीस हज़ार आठ सौ बारह तक जा पहुंची है, जबकि ये वायरस छब्बीस हज़ार सात सौ चौंसठ जिंदगियां निगल चुका है। भारत में कोरोना वायरस से चार हज़ार सात सौ ग्यारह हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा मरीजों की तादाद एक लाख पैंसठ हज़ार सात सौ निन्यानवे हो गई। तुर्की में कोरोना वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद चार हज़ार चार सौ इकसठ हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख साठ हज़ार नौ सौ नवासी हो गए। ईरान में कोरोना से मरने वालों की कुल तादाद सात हज़ार छः सौ सत्ताईस हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख तैंतालीस हज़ार आठ सौ उनचास हो गए। चीन, जहां दुनिया में कोरोना का पहला केस सामने आया था, वहां कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद बयासी हज़ार नौ सौ पचानवे और उससे अमवात चार हज़ार छः सौ चौंतीस हो गई हैं।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि जॉर्ज फ्लॉइड कत्ल केस में इंसाफ होगा। उन्होंने सियाह फाम शख्स के कत्ल पर अफसोस का इजहार किया और वाक़े को अलमनाक करार दिया। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
अमरीकी रियासत मिनीसोटा में सियाह फाम शख्स की पुलिस के हाथों हलाकत के खिलाफ तीसरे रोज भी मुजाहरे किए गए, जिसमें मुश्तइल अफराद ने कई गाड़ियों और दर्जनों अमलाक को आग लगा दी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि जॉर्ज फ्लॉइड कत्ल केस में इंसाफ होगा। उन्होंने सियाह फाम शख्स के कत्ल पर अफसोस का इजहार किया और वाक़े को अलमनाक करार दिया। रियासत मिनीसोटा में ये फसादात छियालीस बरस के जॉर्ज फ्लॉइड को दिन दहाड़े सड़क पर तशद्दुद का निशाना बनाकर हलाक करने पर किए गए। मुजाहिरीन ने इस दौरान तोड़फोड़ की और दुकानों में लूट मार भी की, जिस पर मुकामी पुलिस को शेलिंग करना पड़ गई। जबकि फसादात पर काबू पाने के लिए मिनीसोटा के गवर्नर ने नेशनल गार्ड्स को भी तलब कर लिया है। मुजाहिरीन ने इस मौके पर कहा कि सफ़ेद फाम पुलिस अहलकारों को खुली छूट हासिल है और वो सियाह फामों को आज भी गुलामों की तरह सड़कों पर कत्ल कर रहे हैं। हंगामा आराई और लूट मार से बचने के लिए मिनियापोलिस में कई स्टोर्स बंद कर दिए गए। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक की हाई कमिश्नर मिशेल बाशले ने कहा कि अमरीका को सियाह फाम शख्स को तशद्दुद से हलाक करने में मुलव्विस पुलिस अहलकारों के खिलाफ सख्त एक्शन और जिम्मेदारों को इंसाफ के कटहरे में लाना चाहिए।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंटरनेट कंपनियों से मुतालिक इंतज़ामी हुक्मनामे पर दस्तखत कर दिए और कहा कि आज़ादी, इजहार राय और अमरीकी अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुक्मनामा जारी किया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंटरनेट कंपनियों से मुतालिक इंतज़ामी हुक्मनामे पर दस्तखत कर दिया और कहा है कि आज़ादी इजहार राय और अमरीकी अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुक्मनामा जारी किया है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक सहाफ़ी ने अमरीकी सदर से सवाल किया कि आप Twitter छोड़ क्यों नहीं देते, जिस पर उन्होंने जवाब दिया कि रिवायती मीडिया को बाईपास करने के लिए Twitter पर भरोसा करता हूँ। Twitter को बंद करने के लिए कानूनी अख्तियार रखता तो उसे बंद भी कर देता। रवा हफ्ते Twitter ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक ट्वीट पर फैक्ट चेक का नोटिस लगाकर उसमें लिखे पैगाम की सदाकत पर सवाल उठाया था, जिस पर अमरीकी सदर बहुत गुस्सा हुए और उन्होंने Twitter पर अमरीकी सदारती एक्शन में मदाखलत का इल्ज़ाम भी आयद कर दिया था। वाज़ेह रहे कि अगर अमरीका में कानून साजी कर ली गई तो Twitter और Facebook के ख़िलाफ़ मुकदमा चल सकेंगे।
अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
YouTube पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।